कि अलो दोस्तों वेल्कम बेक तुड़े गुदाती केस्ट जोन सेंटर गेंबिट के बारे में अभी बात कर रहे हैं लोक सेंटर गेंबिट जिसमें बहुत सारी ट्रैप से लास्ट वीडियो में मैंने 6 ट्रैप्स आपको बताए थी आज उससे आगे बढ़ते हैं हाला कि यह के ट्रैप बहुत ही रेर केस्ट में देखने को मिलने की फिर भी देख लेनी बहुत ही अच्छी है ईफोर ईफायल दैन डीफोर दोस्तों यहां से शुरू होता है डैनिस गेंबिक ओपनिंग लेकिन हम डैनिस गेंबिक के बारे में इसके बात डिसकस करेंगे ईटेक्स डी ब्लैक कोई फसा ना है कुई एसकोर के बाद यहां पर आपको यह इसकोर कॉन को प्रोटेक्शन देने के लिए कुइन एटू अब यहां ब्लैक खिलेगा बिशब बीफोर चैक और चैक रोकने के लिए चैक ब्लैक अगर जीशिक्स पे जाता है तो सिंप्ली नाइटी फार्किंग और रुक पे अटेक्श और उसके बाद आपको रुक मिल जाएगा अगर ब्लैक यहां पर कुइन टेक्श जीफोर करता है तो रुक जीवन कुइन एश्री अउनली ओप्शन है और उसके बाद रुक टू जीट्री कुइन एचफोर और यहां पर नाइट पिखेल सकते हो जाएगा दोस्तों यह पोजिशन कम्प्लेटली वाइट के फेवर न यह त्रैप ज्यादा देखने की ज़रूत नहीं है क्योंकि रेर केस में होता है यह त्रैप लेकिन जो ज्यादा होती है सेंटर गैंबिक जहां पर हम देखेंगे अलग लग ट्रैप पहले हमने कुइन इन्टो डीफोर वाली बहुत सारी ट्रैप देखी यहां पर डीफोर क D4 के बाद E takes D4 और यहां पे Knight F3 एक Simple Development Knight F3 में Black खेले का Bishop B4 चेक अपना Pawn से उकरने का बेस तरीका होता है यहां पे आपको Same reply देना है C3, D takes C3 और यहां पे Bishop C3, B takes C3 Black reply देका Bishop C5, B C5 में आपको खेलना है Bishop C4 यहां पे D5 यह अपना एक Peace Develop करने का और Pawn वापस करने का एक Chance से D5 में आपको खेलना है Bishop takes D5 और यहां Queen F6 Queen F6 यहां पे White को आइडिया क्या है Queen C3 पे Attack है Bishop B4 आ सकता है next move में तो यहां पे आपको खेलना है Bishop G5 Queen G6 और उसके बाद Bishop Sacrifice Bishop into F7 Queen into F7 में Mate हो रही है दोस्तो Queen D8 से और King into F7 तो आपको Queen मिल जाएगी Knight D5 से चलिए अब शुरू करते है बेस्ट लाइन जो बहुत सारे लोग खेलना पसंद करते हैं देनिस गेंबिट तो देनिस गेंबिट के बारे में मैं लगातार आपको सभी ओपनिंग्स बताऊंगा इसी वीडियो में तो ध्यान से पूरा वीडियो देखिए दोस्तों डैनिस गेंबिट बहुत ही अच्छी लाइन है अटेकिंग क्लियर के लिए बहुत ही बेस्ट है इसमें डैनिस गेंबिट के बारे में मैंने डिटिल में बताया है डैनिस गेंबिट क्या होता है कैसे होता ही यह फास द्यान रखिए ओपक्र1 लेते को देते है यहां भी हम नहीं मारेंगे यहां हम खेलेंगे कि अभी इशब कई बार देखो अलग-अलग रिप्लाय है जो मेंन लाइन है पॉन टेक्स पॉन इसके बारे में डीटेल में हम बाद में चर्चा करेंगे तो एक तो यह है मेंन दूसरा है बिशब बीफो जो डिस्कवर्ड की देता है और आपका रुख मिल दा है उसको क्यों भी डेवलोप होती है क्यों बन रही है मतलब प्रमोशन में तो यहां पर बीवीफोर के रिप्लाइए में आपको देना है बीटेक्स C3 बिशब पैटेक्स और यहां पर ब्लैक के पास बेश चोईस होती है बिशब C5 बड क्या होता है गर बिशब E7 सिंपल डेवलोप करके वापस ले लेता है अब हाला कि ब्लैक्स होता है कि मटरियल प्लास है वो तो उसके बाद बिशब E7 के बाद यहां आपको कैसा अटेक्स करना है क्वीन टुदी फाइब अब द नाइट H6 में क्या होता है सिंपल बिशब टेक्स H6 जी टेक्स H6 एंड क्वीन F7 चेक्मेंट तो यह है डेनिस गेंबिट में पहली त्रैट क्या करना है आपको इस पोजिशन में ध्यान रखिए अगर ब्लैक्स बिशब से सपोर्ट करता है पॉन को तो यहां आपको पॉन ले लेना है उसके बाद विशब जाएगा E7 पे और उसके बाद ग्वीन D5 हाला कि यही सिचुएशन अगर विशब यहां पे C5 में भी होता और A5 में भी होता तब भी आपके पास यही बेस टोईस है डबल आटेक विशब पे और यहां पे चेक्मेंट की ट्रेट है दूसरी ट्रैप है दोस्तों यहां पे पॉंट टेक्स पॉंट C3, DT C3 और यहां BC4 के बढ़ले, सॉरी BC4, बिशब पॉंट टेक्स B2 यह डैनिस गेम बीट कम्पलेटली एक्सेप्टेक्स B7, बिशब टेक्स B7, बिशब टेक्स B7 यह एक सर्प्राइब मूव आइज से कन नाइज किंग F1, अब ब्लाक ट्राइब करेगा किंग साइड डेवलोप्मेंट, नाइज एफ 6 यहां आपको फिलना E5 और यहां एक काउंटर एटेक होता है आला की D5, D5 से कोई ज़्यादा प्रोब्लम नहीं यह वाइट को, और नाइज अगर डिफेंड करता है तो यहां पर counter attack on d5 आपको यहां खेलना है bb5 check अब black अपना knight से उकनने के लिए bishop d7 करेगा तो यह एक black trap में फसरा है black सोचेगा कि अगर आप pond text knight करोगे तो उसे bishop text bishop मिलेगा वो भी check के साथ और black सोचेगा अगर आप bishop मारोगे तो यह knight d7 पर repeat होगा लेकिन यहां बेश्ट जो intermediate move है queen a4 तो queen a4 यहां से completely white gaining a piece क्योंकि यहां bishop पर attack है pawn से knight पर attack है अगर bishop takes bishop होता है तो simple pawn queen takes bishop knight c6 force move है और pawn takes knight यहां white को पूरा piece मिल रहा है तो ट्रैप नंबर 3 पर आते हैं दोस्तों ट्रैप नंबर 3 कि सेम है जो bc4 तक हम ले जाएंगे यहां पर dennis gambit में इतने moves तो होई जाते हैं bb2 के बार यहां पर एक new move है sorry bb4 check तो सही है king f1 भी सही है knight f6 भी सही है e5 भी सही है d5 भी सही है bb5 check यहां पर क्या होता है अगर knight d7 अब आप सोचोगे कि knight d7 में क्या problem नाइट d7 में क्या best choice है यहां पर आएगा queen to g4 g7 पर threat देना है g7 यहां बचाने के लिए एक ही choice है bishop f8 क्योंकि bishop भी attack में है और g7 पर भी attack है तो bishop f8 force moon है यहां आपको खिलना है e6 knight पर attack है f7 पर attack है f cross e6 और उसके बाद queen h5 check if black place g6 simple आपको खिलना है queen to h3 अब rook पर भी attack है और यहां e6 पर भी attack है तो rook बचाने का only option है rook g8 और after queen take spawn simply आपको double attack से rook में दाए तो यह trap number 3 डैनिस गेंबित में बहुत सारी traps है सभी traps देख लिए बहुत मजाएगा डैनिस खेलने में अब बिशप इंटू b2 knight f6 यही trap हम चलिए यहां पर हमने e5 कर दिया अब black मानलो की queen e7 bc4 c into b2 b7 into b2 ओके यहां पर check नहीं दे रहे हैं समझ लो ब्लैक से अगर कोई check नहीं दे रहा है और एक अलग move है यहां changing क्या होगा knight f6 पहले बिना check दिये यहां भी आपको खिलना है e5 e5 के बाद अगर black try करता है कि उनको pin करके खिलने का तो यहां आपको खिलना है queen e7 अब आपके threat है pawn takes knight queen e2 अब black खिलेगा d5 counter attack लेकिन after e takes f6 यह simply भी नहीं है क्योंकि pawn takes pawn में white trade कर सकता है queen का और पूरा piece plus हो जाता है और queen takes queen में वही जो attack में bishop है वो हमाँ swap असाता है तो यहां भी simple piece plus हो जाते है ट्रैप नंबर 4 आपने देख ली अब देखते है ट्रैप नंबर 5 ओके दोस्तों ट्रैप नंबर 5 में क्या है knight f6 check के बदले knight f6 यहाँ पे एक अलग तरीके से instead of e5 you can play also knight c3 आप knight c3 से अलग attack भी ढूल सकते हैं ओके knight c3 के बाद अगर black ने pin कर दिया knight को तो knight e2 and ge2 black को एक e4 कौन की हम threat दे रहे लालाच दे रहे after knight takes e5 simple castling अब मजाएगा दोस्तों knight takes knight knight takes knight bishop takes knight bishop takes knight bishop takes और castling और यहाँ पे brilliant move है queen to g4 force mate g7 पे mate बचाने का कोई move नहीं है f6 pin है f7 pawn to pawn move नहीं हो रहा है तो only option है g6 after queen d4 there is a mate in one तो यहाँ पे यह mate unstoppable है एक मूँ चला सकते queen sacrifice करके लेकिन बाद में g7 पे mate है यह थी trap number five ओक यहाँ पे trap number six देखते हैं जहाँ पे c3 आगे के मूँज context bishop takes context bishop takes यह main line है d5 अगर black main line खेलता है तो problem नहीं होगा लेकिन main line में भी अगर black ने कुछ mistake कर दी तो simply loss होगा d5 में तीनों पौन वापस देने है bishop takes d5 और दूसरा में knight f6 अब यहाँ पे हम देखते है knight f6 में एक base reply है knight c3 और यहाँ simple black को develop करना चाहिए जैसे के bishop e7 या knight c6 लेकिन अगर black ने knight takes bishop किया यहाँ पे simple knight takes knight और after c6 यह सबसे बड़ी blunder हो यहाँ आप video post करके अपना mood दून दिये बहुत ही मजाएगा चलिए मैं बताते हूं knight f6 sacrifice queen takes knight possible नहीं चैक है pawn takes knight compulsor यह after twin takes queen king takes queen और bishop f6 check और आपको यहाँ पे रूप मिल जाएगा तो यह थी danis gambit की तीनो ट्रैप टोटाल हमने 6 ट्रैप देख ली और आगे की ट्रैप में मेरे next वीडियो में बताऊंगा और भी दो ट्रैप है danis gambit में और फिर दूसरी opening की ट्रैप्स भी हम देखेंगे जल्धी मिलेंगे जैहिन जैगुदर